नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz world india में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। BCCI अध्यक्ष और पूर्व क्रिकेटर Sourav Ganguly की तबीयत एक बार फिर से बिगड़ गई है। उन्हें Kolkata के Apollo hospital में एडमिट कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। दो जनवरी को ही Sourav Ganguly को हार्ट अटैक आया था, जिसकी वजह से उनकी एंजियोप्लास्टी की गई थी। Sourav Ganguly की एंजियोप्लास्टी Kolkata के वुडलैंड अस्पताल में की गई थी। अब उनकी तबीयत एक बार फिर बिगड़ने पर वुडलैंड अस्पताल की डॉक्टर रूपाली बसु ने कहा है कि Sourav Ganguly की धमनियों में रुकावट के लिए परीक्षण करवाना है। आपको बता दें कि सात जनवरी को Sourav Ganguly को वुडलैंड अस्पताल से छुट्टी मिली थी। दो जनवरी को Sourav Ganguly की तबीयत अचानक बिगड़ गई थी, जिसके बाद उन्हें Kolkata के वुडलैंड अस्पताल में भर्ती कराया गया था। दो जनवरी को अपने घर में जिम में वर्कआउट करने के दौरान Ganguly को सीने में दर्द हुआ था। इसके बाद परिजनों ने तुरंत Kolkata के वुडलैंड अस्पताल में उनको एडमिट कराया था। अड़तालीस वर्षीय Sourav Ganguly की एंजियोप्लास्टी की गई और उनकी दिल की नसों में स्टेंट डाला गया। आपको बता दें कि Sourav Ganguly की एक धमनी में एंजियोप्लास्टी हुई थी, लेकिन इसके अलावा Ganguly के दिल की नसों में दो और रुकावटें थी। अस्पताल में तब कहा गया था कि Ganguly के दिल की नसों में बाकी दो ब्लॉकेज के लिए अगली एंजियोप्लास्टी पर फैसला बाद में लिया जाएगा, क्योंकि Ganguly पहले से काफी बेहतर हैं। डॉक्टर ने उन्हें नियमित रूप से चेकअप कराने की सलाह भी दी थी और साथ ही साथ Sourav Ganguly के ब्लॉकेज काफी क्रिटिकल बताए गए थे। इससे पहले Kolkata के वुडलैंड अस्पताल में Sourav Ganguly का इलाज करवाने वाली डॉक्टर Aftab Khan ने बताया कि Sourav Ganguly की हार्ट में दो ब्लॉकेज थे। वुडलैंड अस्पताल के सीईओ डॉक्टर रूपाली बसु और डॉक्टर सरोज मंडल ने बताया था कि उनके हार्ट में कई ब्लॉकेज है जो काफी क्रिटिकल थे। फिलहाल उन्हें अभी सीने में दर्द हुआ है, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जहां उनका इलाज जारी है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए Newz world india के साथ। नमस्कार।